जै मातादी पून रूप से शक्तिशाली वशीकरण जो स्त्री या पुरुष कोई भी कर सकता है मात्र लॉंग के प्रयोक से जी हाँ ये छोटी सी लॉंग दिखने में बहुत छोटी है लेकिन बहुत असरदार है मैं आपको बताऊंगी लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दू कि वशीकरण इतना प्रचंड है इसको आपको ध्यान रख कर करना है और ये उतारा नहीं जा सकता ये वशीकरण अगर आपने किसी पर एक बार कर दिया उसके बाद इस वशीकरण का कोई तोड नहीं है यानि कि आप इस वशीकरण को तोड नहीं सकते इसका प्रयोग करना चाहते है अगर आप और आपकी मनशा सही है आप जिस पर ये करना चाहते है सच्चे दिल से करना चाहते है तो इस विदी को आप जरूर प्रयोग मिला सकते है अपने प्यार को अपना बना सकते हैं आपका कोई दुश्मन है जोने आप दोस्त बनाना चाहते हैं वो आपको पसंद है लेकिन किसी वज़े से किसी करणवश वो आपके दुश्मन बन बैठे हैं आप वापिस उससे दोस्ती कर सकते हैं तो आप इस मंत्र का प्रयोग जरूर करें एक मंत्र मैं आपको बताऊंगी एक शक्तिशाली मंत्र जिसका इस्तमाल करके आप अपने दुश्मनों को भी अपना सच्चा दोस्त बना सकते हैं जिहां इस लौंग की मदद से हम वशी करण करेंगे और किसी को अपना बना लेंगे तो आईए मैं आपको बताती हूँ आखिर आपको इसको करना कैसे है इस लौंग को आपको अपने मुह में रखना है ठीक जीब के नीचे यह लौंग आपको अपने मुह के अंदर रखना है जीब के नीचे रखना है उसके बाद ग्यारा बार उस शक्स का उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसे आप प्यार करते हैं या जिसे आप वश में करना चाहते हैं उसके बाद इस long को अपनी जीब के नीचे रखिए ग्यारा बार उस व्यक्ति का नाम लीजे जिसको आपको काबू में करना है वश में करना है जिससे आप प्यार करते हैं जिसके साथ आप अपनी सारी जंदगी बिताना चाहते हैं उसके बाद आपको मंतर का उचारण करना है वो मैं आपको बताऊंगी सही उचारण करिएगा इसका किसी भी व्यक्ति को इस मंतर को पढ़कर आप पल भर में अपना बना सकते हैं ग्यारा बार आपको मंतर का उचारण करना है जहां ये वो मंत्र है जिसको करने मातर से आपको इसका फ़ल मिल जाएगा तो इस मंत्र का आपको ग्यारा बार उच्चारण करना है मंत्र का जाब करने के बाद मुझ से लौंग को निकाल ले और इसे सुखा ले फिर इस लॉंग का चूरण बना ले, फिर आपको क्या करना है, कि उस लॉंग के चूरण को उस व्यक्ति के किसी खाने पीने की चीज़ों में आपको उसको मिला देना है, जब वो व्यक्ति उस वशिकृत लॉंग को खा लेगा, तो वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ तीन घंटे में उस व्यक्ति का कॉल या मैसेज आपके पास आ जाएगा और वो आपसे मिलने के लिए बेचैन हो उठेगा तड़प उठेगा वो चाहेगा कि वो अपना सारा समय सिर्फ और सिर्फ आपके साथ ही बिताए और अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ बिलकुल ऐसा हो तो आपको करना है ये कि बिलकुल इसी तरह से इस विदी का इस्तमाल करना है और उस व्यक्ति को अपने खरीब ले आना है और दोस्तो अगर आप कहीं दूर रहते हैं और आप ये विधी नहीं कर पा रहे हैं तो आप ये विधी गुरु जी द्वारा करवा सकते हैं आपको आपकी स्क्रीन पर इस वक्त गुरु जी का नंबर दिख रहा है फिर पर आब वशीकरन करने या करवाने से पहले गुरूजी से संपर्क जरूर करें क्योंकि वशीकरन करते वक्त किसी भी प्रकार की गलती की गुंजाईश नहीं होनी चाहिए वशीकरन गलत हो गया तो इसका रिजल्ट भी आपको नुकसान दायक ही मिलेगा असर नहीं दिखेगा जी हाँ तो आज के लिए फिलाल इतना ही दीजिए जासत नमस्का